जय हिंद दोस्तों, आज की क्लासों में हम लोग डिस्कस करेंगे time&distance, मतलब समयऔरदूरी। ठीक है दोस्तों, समयऔरदूरी के बारे में जानेंगे कि समय क्या होता है, दूरी क्या कहता है, और इससे रिलेटेड जितने भी प्रश्न होंगे एकदम अच्छे अच्छा प्रश्न करेंगे दोस्तों, अच्छी अच्छी चीज़ों के बारे में जानेंगे। तो आज की क्लासेज जो दोस्तों होने जा रहा है वो है बेसिक क्लासेज, मतलब INTRODUCTION क्लासेज है। टाइम और DISTANCE जैसे topic जो कि वेरी वेरी इंपॉर्टेंट topic है दोस्तों। इस topic से प्रत्येक एग्जामों में एक या दो प्रश्न हमेशा पूछे जाते हैं। तो आज हम लोग टाइम और DISTANCE जैसे टॉपिकों से अच्छी अच्छी चीज़ें को सीखेंगे, और वो भी बेसिक कॉन्सेप्टों के साथ, जिसे नहीं भी आता होगा वो भी अच्छे तरह से सीख लेंगे। ठीक है दोस्तों, तो चलिए अपनी क्लास की ओर चलते हैं, अपनी बोर्ड की ओर। और जाने से पहले कुछ मैं इम्पोर्टेंट थिंग बताऊंगा इस topic को स्टार्ट करने से पहले। बेसिक थिंग मतलब basic concept, तो उसे अच्छे से आप लोग एक बार सीख लेंगे। जिसे आता हो बहुत बढ़िया बात है, जिसे नहीं आता है वो ध्यान दे दें। ठीक है दोस्तों, तो चलिए हम लोग आज पढ़ने जा रहे हैं टाइम और DISTANCE, मतलब समयऔरदूरी। ठीक है दोस्तों, कहता है दोस्तों कि देखो हमने यहाँ पे फिगर ड्रॉ किया, फिगर ड्रॉ किया है, इसमें क्या है, ए और बी कोई DISTANCE है। ठीक है, ए और बी, ये कोई ए है, ये कोई बी एक जगह है, मतलब पटना टू दिल्ली मान लो। ठीक है, इसकी बीच की दूरी डी किलोमीटर है। कोई ट्रेन एस किलोमीटर की प्रति घंटे की रफ्तार से जाती है दिल्ली की ओर। दिल्ली जब पहुंचती है तो उसको कितना समय लगता है, टी आवर्स। मतलब अगर कोई ट्रेन अगर गति अवस्था में हो, वो जाएंगे एक स्थान से दूसरे स्थान जब पहुंचेंगे तो कुछ तो समय लगता होगा ना, तो वो समय क्या लगा, टी लगा। कितनी दूरी तय करने में, डी किलोमीटर। अगर हमें फाइंड आउट करना पड़ता है, DISTANCE पूछेगा कैसे होता है, तो DISTANCE को तय करने में हमको क्या क्या चीज़ें लगी, दो बातें लगी, दो चीज़ों की ज़रूरत पड़ी। एक क्या, जिससे भी आप गति कर रहे हैं, जिससे भी आप गति कर रहे हैं, अगर बाइक से जा रहे हैं, ट्रेन से जा रहे हैं, कार से जा रहे हैं, बैलगाड़ी से जा रहे हैं, या जैसे भी जा रहे हैं, ठीक है, तो जब जाते हैं किसी दूरी को तय करने में, तो हम जब चलते हैं तो उसकी स्पीड तो होती है ना, तो वो स्पीड है क्या है, ये ऐसे मानो ये ट्रेन है, इसकी चाल कितनी है, एस किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से। जब हम दिल्ली पहुँचेंगे तो जब चले तो कुछ समय भी लगेगा, जब समय लगेगा तो कितना समय लग रहा है, टी आवर्स लग रहा है। ठीक है दोस्तों, तो DISTANCE बराबर, DISTANCE को तय करने में हमें दो चीज़ों की लगी, क्या क्या चीज़ें लगी, एक हमको क्या लगा, स्पीड लगा, एक टाइम लगा। तो सिंपल सी बात है, DISTANCE पूछेगा किसे कहते हैं, तो DISTANCE बराबर क्या बताएंगे हम लोग, स्पीड इंटू टाइम।
Speed into time. Distance बराबर क्या होता है? स्पीड इंटू टाइम, जिसकी यूनिट होती है किलोमीटर। क्लियर दोस्तों? चलिए, यदि इस फार्मूले को हमको याद हो गया डिस्टेंस बराबर स्पीड इंटू टाइम, तो हम अगर डिस्टेंस दिया होगा, टाइम दिया होगा, स्पीड नहीं दिया होगा, तो स्पीड बराबर क्या फार्मूला निकाल सकते हैं हम लोग? हम लोग निकाल सकते हैं दोस्तों स्पीड बराबर डिस्टेंस बटे टाइम। क्लियर दोस्तों? इसे दो चीज़ें सीखने को मिली। एक स्पीड फाइंड आउट कर सकते हैं, स्पीड बराबर क्या हो जाएगा? डिस्टेंस बटे टाइम, जिसका यूनिट होता है किलोमीटर पर आवर या मीटर पर सेकेंड। ठीक है, चलिए दूसरी बात यह है दोस्तों कि अगर स्पीड दिया हो, डिस्टेंस दिया हो, टाइम नहीं दिया हो, तो टाइम बराबर हम लोग याद कर सकते हैं इसी फार्मूले के हेल्प से, डिस्टेंस बटे स्पीड, डिस्टेंस बटे स्पीड। ठीक है दोस्तों, डिस्टेंस बटे स्पीड। तो इसका यूनिट क्या होता है? घंटा, मतलब आवर्स या सेकेंड। ठीक है, चलिए इतनी बात क्लियर हो गई दोस्तों। अब बात आती है, यदि थर्ड पॉइंट कहता है यदि स्पीड मीटर पर सेकंड में, यदि स्पीड यदि स्पीड आपका दिया हो मीटर पर सेकंड में और उसको हमको कन्वर्ट करना हो किसमें, किलोमीटर पर आवर में, तो इसको बदलने के लिए हमको क्या करना पड़ेगा दोस्तों? इसको बदलने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, अठारह बटे पाँच से उसमें गुना कर देंगे। जैसे 10 मीटर पर सेकंड दिया हुआ दोस्तों, इसको बदलना मेरे को किलोमीटर पर आवर में, तो हमने क्या बताया, यदि स्पीड मीटर पर सेकंड में हो तो किलोमीटर पर आवर में बदलने के लिए हमें कितना से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, अट्ठारह बटे पाँच। तो हमने क्या किया, इसे हमने क्या करेंगे, इसको यहाँ पे 10 है दोस्तों, ठीक है, इसको मल्टीप्लाई कर देंगे अट्ठारह बटे पाँच से अगर कर देते हैं तो ये कितना हो जाएगा, पाँच दूनी दस, अट्ठारह दूना छत्तीस किलोमीटर पर आवर। क्लियर दोस्तों, छत्तीस किलोमीटर पर आवर। समझ में आ गई बात, ये बात समझ में आ गई। अब तीसरी बातें कहती है दोस्तों, यदि स्पीड किलोमीटर पर आवर में हो, यदि स्पीड किलोमीटर पर आवर में हो तो उसे मीटर पर सेकंड में कैसे बदलेंगे। क्लियर। चलिए तो हम क्या करते हैं, यदि किलोमीटर, यदि स्पीड किलोमीटर पर आवर में हो तो मीटर पर सेकंड में बदलने के लिए हम लोग को क्या करना पड़ता है, पाँच बटे अठारह से गुना करना पड़ता है। पाँच बटे अठारह से क्या करना पड़ता है, गुना करना पड़ता है। तो चलिए एग्जाम्पल देख लेते हैं किस तरह से बदलते हैं। तो देखिए चौवन किलोमीटर पर आवर में दिया हुआ है दोस्तों, इसको हमको बदलना है मीटर पर सेकेंडों में। तो मीटर पर सेकेंडों में बदलने के लिए क्या करना पड़ेगा दोस्तों, चौवन गुना क्या पढ़े थे हम लोग, पाँच बटे अट्ठारह से मल्टीप्लाई मल्टीप्लाई कर देंगे तो क्या बदल जाएगा वो मीटर पर सेकेंड में। तो चलिए गुणा करते हैं हम लोग, पाँच गुना पाँच बटे अट्ठारह, अठारह तिया चौवन, ये आपका कितना हो जाएगा, अठारह तिया चौवन हो गया, तो ये हो गया आपका पंद्रह किलोमीटर, पंद्रह मीटर पर सेकेंड। चेंज हो गया दोस्तों। चलिए इस बात को भी क्लियर आपने कर दिया, तीसरा बात भी समझ में आ गया दोस्तों कैसे चेंज किया जाता है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट क्या कहता है। नेक्स्ट पॉइंट कहता है दोस्तों कि आपेक्षिक या सापेक्षिक या रिलेटिव स्पीड, ये आपने फिजिक्स में भी पढ़े होंगे बहुत पहले और आज उसी की ज़रूरत पड़ गई, ठीक है ना, जिसको कहते हैं अंग्रेजी में रिलेटिव स्पीड, जिसको क्या कहते हैं अंग्रेजी में रिलेटिव स्पीड कहते हैं, ठीक है। पता नहीं रिलेटिव का स्पेलिंग सही है कि गड़बड़ है, थोड़ा सा देख लीजिएगा, ठीक है, रिलेटिव रिलेटिव स्पीड, ठीक है। तो चलिए इसमें दो बातें होती हैं, जिस इसमें इसमें, इसमें कितनी बातें होती है, दो बातें होती है। एक क्या होता है दोस्तों, कोई वस्तु है जो कोई दो वस्तु, देखिए जब भी निकलेगा रिलेटिव वेलोसिटी याद रखिएगा दो वस्तु होना चाहिए, ठीक है ना, वो भी गतिशील अवस्था में। कैसी अवस्था में, गतिशील अवस्था में, कि जब तक गतिशील होंगे नहीं तो उसका रिलेटिव स्पीड कैसे निकालेंगे हम लोग, ठीक है। तो ये कहता है फर्स्ट पॉइंट कहता है दोस्तों, फर्स्ट पॉइंट क्या कहता है कि कोई वस्तु एक ही दिशा में गतिशील हो, कोई वस्तु क्या हो, एक ही दिशा में गतिशील है। मान लिए एक मोटरसाइकिल से हम चले, एक मोटरसाइकिल से हमारा दोस्त चला और दोनों एक ही दिशा में जा रहे हैं, ठीक ना। उस सापेक्ष में अगर पूछेंगे स्पीड, इसका रिलेटिव स्पीड कितना है दोस्तों, तो दोनों तो एक्चुअली अलग अलग स्पीडों से जा रहे हैं ना। हम 40 किलोमीटर प्रति घंटे से चाल चल रहे हैं, हमारा दोस्त 60 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से चल रहा है। दोनों का रिलेटिव स्पीड अगर पूछेंगे तो क्या करेंगे, जब एक ही दिशा में दोनों जा रही हो, जब एक ही दिशा में दोनों गति अवस्था में जा रहे हो, तब इस पीरियड में क्या होता है, चाल चाल तो होगा ना, डिफरेंट डिफरेंट चालें हैं ना, तो दोनों चाल क्या हो जाएगा, एक दिशा में घट जाएगा। तो वही फार्मूला है दोस्तों कि कोई एक बस है जो एस किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से एक दिशा में जा रही है, दूसरा बस है, ये ए बस हुआ, ये बी बस हुआ, दूसरा बस भी उसी दिशा में जा रही है एस टू किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से। अब हम बोले कि दोनों का रिलेटिव स्पीड कितना होगा, तो रिले-, रिलेटिव स्पीड बराबर क्या होता है दोस्तों, पहला बस की चाल और घटा दूसरी बस की चाल, मतलब एस वन घटा एस टू, इसका यूनिट कितना होता है, किलोमीटर पर आवर। क्लियर दोस्तों, इस बात को समझ में आ गया सापेक्षिक मतलब रिलेटिव स्पीड कैसे ज्ञात करते हैं और किस समय में, कंडीशन क्या है। जब कोई दो वस्तु एक ही दिशा में अगर गतिशील हो तब हम क्या करते हैं, रिलेटिव वेलोसिटी अगर ज्ञात करेंगे तो उस पीरियड में हम क्या करेंगे, दोनों के वस्तुओं के चाल को क्या कर देंगे, घटा देंगे, तो हम फाइंड आउट कर लेंगे उसकी क्या रिलेटिव स्पीड। क्लियर दोस्तों? चलिए इस बात को अगर समझ में आ गया तो सेकंड थिंग कहता है दोस्तों, फिर कोई वस्तु विपरीत दिशा में गतिशील हो तो क्या, तो रिलेटिव वेलोसिटी कैसे ज्ञात करेंगे। अब यहाँ तो बात हो रही थी कि एक ही दिशा में दो वस्तु जा रही है गतिशील अवस्था में, तो रिलेटिव वेलोसिटी कैसे ज्ञात करेंगे। दूसरी कंडीशन ये है, जब कोई वस्तु एक दूसरे के विपरीत दिशा में गतिशील हो तो फाइंड आउट करना है मेरे को इसका रिलेटिव वेलोसिटी। तो उस पीरियड में क्या होगा दोस्तों कि दोनों की चालें क्या हो जाएगा, जुट जाएगा। जैसे कि आप फिगर में देख रहे हैं कि कोई ब-, कोई एक बस है जो कि जा रही है उस तरफ से एक दिशा में और दूसरी बस उसके जस्ट अपोजिट डायरेक्शन में S two kilometre per hour से जा रही है। अब पूछ रहे हैं कि इसका रिलेटिव वेलोसिटी कितना होगा, तो इसका रिलेटिव वेलोसिटी में क्या किए, ए बस की जो चाल थी S one kilometre per hour और बी बस की जो चाल थी S two kilometre per hour, दोनों के चालों को क्या कर दिए हम लोग, जोड़ दिए। दोनों के चाल को क्या कर दिए, जोड़ दिए। इसलिए लिखे यहाँ R S equal to S one plus S two kilometre per hour दोस्तों। क्लियर दोस्तों? चलिए इतनी बात अगर समझ में आ गई तो कुछ बातें और भी हैं दोस्तों, थोड़ा उसे भी जान लीजिए। तो पिछले देख लीजिए, अब चलते हैं अगला क्या है। कहता है दोस्तों कि यदि कोई वस्तु एस किलोमीटर पर आवर की चाल से जाती है और S two kilometre per hour की चाल से वापस लौटती है, तो कहता है इस पीरियड में अगर बोले आपसे कि एवरेज स्पीड ज्ञात करने के लिए तो उसे कैसे ज्ञात करते हैं, औसत चाल अगर ज्ञात करने बोलेंगे तो उसे कैसे ज्ञात कर सकते हैं। तो सिंपल सी बात है, बात है दोस्तों, कहता है क्या, यदि कोई वस्तु, फिगर से समझते हैं, यदि कोई वस्तु एस किलोमीटर पर आवर की चाल से जाता है, मान लीजिए कि हमको पटना से कहाँ जाना है, दिल्ली जाना है, ठीक, अकेला बंदा है, हमने क्या किया, ए नाम का कोई बस है, बैठे और एस किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हम चल दिए, दिल्ली पहुंच गए। दिल्ली से पुनः वापस हम उसी बस से क्या करते हैं, S two kilometre per hour की चाल से वापस लौटते हैं। क्या होते हैं, वापस लौटते हैं। और हमसे कोई पूछता है, अरे भाई तुम जो जर्नी किए आने और जाने में तुम्हारा एवरेज स्पीड कितना था, तो इस पीरियड में दोस्तों निकालते हम लोग क्या, दोनों का चालों का योग गुणनफल, मतलब इस पीरियड में अगर निकालने बोलेगा तो two into S one into S two अब बटे S one plus S two. अब ये है क्या, तो चलिए देखते हैं। ये तो दो हुआ दोस्तों, ये तो समझ में आ गया आने और जाने का सिस्टम। अब क्या हुआ कि एक ही चाल और ये जो एक तरफ जाने का जो चाल हुआ दोस्तों और दूसरे तरफ आने का चाल को, दोनों को चाल को क्या कर देंगे हम लोग, गुना कर देंगे और उसका बट्टे क्या कर देंगे, दोनों के चालों का योग कर लेंगे, तो हमें क्या मालूम हो जाएगा, एवरेज स्पीड ज्ञात हो जाएगा दोस्तों। ठीक है, यदि आपसे कोई पूछेगा यदि कोई वस्तु एस किलोमीटर की चाल से जाती है पुनः एस टू किलोमीटर की चाल से वापस एस टू किलोमीटर पर आवर की चाल से वापस लौटती है, तो आप बताइए कि इसका एवरेज स्पीड कितना आता है। तो फटाक से ना क्लिक करेगा दिमाग दोस्तों और बोलेंगे आप एवरेज स्पीड बराबर क्या होता है, टू इंटू दोनों चालों का गुणनफल मतलब S one into S two बटे दोनों चालों का योगफल S one plus S two. ठीक है दोस्तों, ये फार्मूला क्लियर हो गया। चलिए सेकंड थिंग दोस्तों कहता है और कि यदि अभी तो हम चल रहे थे एक दिशा में आए और जा रहे थे, ठीक ना, पार्टिकुलर थे। अब कहता है दोस्तों क्या, यदि कोई वस्तु तीन असमान चाल, यदि कोई वस्तु तीन असमान चालों जैसे एस वन, एस टू और S three kilometre per hour की तीनों समान दूरियों तय करती हो, जैसा कि हम फिगर में देख रहे हैं, कोई मान लिए कि पटना टू दिल्ली कोई डिस्टेंस जी है, ठीक है ना। अब पटना से कोई ए बस चली और एस किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से कहाँ पहुँची, दिल्ली पहुँची। बी बी, बी भी उसके साथे चले, तीन वो बस साथे चलता है, तो बी भी चला और S two kilometre per hour की रफ्तार से वो दिल्ली पहुँचा। सी भी चली, वो भी S three kilometre per hour की चाल से दिल्ली पहुँचा। तो अगर तीन, तीन वस्तु है, मतलब तीन बसेस हैं, तीनों असमान चालों के साथ वो दिल्ली पहुंचता है, तो इस पीरियड में आपसे पूछेगा दोस्तों कि आप बताओ ये तीन, इसकी औसत चाल कितनी होगी। तो आप तुरंत माइंड में क्लिक करेंगे दोस्तों, तो ठीक है, क्या करेंगे, थ्री इंटू पहला वाला का चाल इंटू दूसरे वाले का चाल इंटू तीसरे वाले का चाल, अब बटे पहला वाला का चाल इंटू दूसरे वाला चाल का गुणनफल प्लस दूसरे वाला का चाल इंटू तीसरे वाला का चाल प्लस तीसरे वाला का चाल इंटू चौथे वाला, पहला वाला का चाल। ठीक है दोस्तों, ये है फंडा। ठीक है, इसमें क्या था दोस्तों कि पहला वाला में क्या था, इसमें था क्या आपको कि एक ही बस था जो जाता था और पुनः वापस आता था, तो फाइंड आउट करते थे इसमें average speed two into S one into S two बटे S one plus S two था। क्लियर दोस्तों, बात को समझेंगे। इसमें एक ही बस था, इसमें क्या था, सेकंड, सेकंड आपको जो बता रहा है दोस्तों, इसमें क्या है कि तीन बस है, तीनों अपनी अपनी चालों से पटना से दिल्ली पहुंचती है, तीनों के अलग अलग चाल हैं। इस पीरियड में अगर इस, अगर आपसे कोई एवरेज स्पीड पूछेगा ज्ञात करने के लिए, तो उसे कैसे ज्ञात करेंगे, एवरेज स्पीड बराबर होता है three into S one into S two into S three बटे S one into S two plus S two into S three plus S three into S one. ठीक है दोस्तों, समझने का कोई फेर नहीं, एस वन का मतलब आप समझ गए, पहला वाला बस की चाल है। दूसरी बात क्या है, एस टू का मतलब हो गया दूसरी बार बसों का चाल है, एस थ्री का मतलब हो गया S three kilometre per hour, ठीक है ना, तीसरी वाली की चाल है। चलिए दोस्त, इतनी बात समझ में आ गई तो चलते हैं फिर अगले पॉइंट की ओर। चलिए दोस्तों, नेक्स्ट पॉइंट कहता है कि यदि, यदि कोई वस्तु टी घंटे में एस वन किलोमीटर की पर आवर की गति से एक निश्चित दूरी तक जाती है और S two kilometre per hour की गति से वापस लौट आती है, तो उस वस्तु द्वारा आने तथा जाने में तय की गई दूरी कितना होगा। आपको इस तरह का भी प्रश्न पूछते हैं एग्जामों में। ठीक है दोस्तों, अब देखते हैं कि इस तरह का प्रश्न अगर पूछे तो आप लोग किस तरह से हल करेंगे शॉर्ट तरीके से। ठीक है, जब इस तरह का क्वेश्चन रहे, यदि कोई वस्तु टी घंटे में S kilometre, S one kilometre per hour की गति से एक निश्चित दूरी तक जाती और जाती है और S two kilometre per hour की गति से वापस लौट आती है, तो उस वस्तु द्वारा आने तथा जाने में तय की गई दूरी कितना होगा। तो चलिए दोस्तों, एक फिगर से समझते हैं। आपका फिगर आपके बोर्ड पे इस तरह रहा कि ए और बी कोई प्लेस है, कोई बस मान लीजिए कोई बस बी है जो कि S one kilometre per hour से वो जा रही है, ठीक है, और कोई बस डी है जो S two kilometre per hour की से पर आवर से वो लौट रही है, ठीक है। तो कोई बस मतलब सॉरी यही बस बी ए बस है, ठीक है ना, गलती बोल दी, ठीक है। बी बस क्या करता है, एस किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से जाती है और पुनः S two kilometre per hour की गति से वापस पुनः वहाँ से लौटती है। आने और जाने में लगा समय कितना लगा उसको, टी आवर्स लगता है। तो हमें कहता है कि टोटल डिस्टेंस कैसे फाइंड आउट होगा। तो देखिए अब बात यहीं पर होता है, तो टोटल डिस्टेंस बराबर हम नॉर्मली डिस्टेंस बराबर फार्मूला पढ़ते हैं दोस्तों, क्या एस इंटू टी पढ़ते हैं, क्लियर। इस बात को अब ध्यान में रखिएगा, ठीक है ना। अब बात हुई कि यहाँ पे एस इंटू टू होता है, तो एस में आप बोलेंगे सर Two into S one plus S two, two into S one into S two by S one plus S two क्यों लिखे? अब देखो दोस्तों, बात यह है ना, ये S one kilometre per hour की रफ्तार से वो जाती है, एस टू किलोमीटर से पुनः वापस आती है। तो इस पीरियड में एवरेज स्पीड को फाइंड आउट करना पड़ता है। अगर इस तरह की बातें जब भी हो ना तो आप लोग क्या करेंगे, एवरेज स्पीड, तो वही एवरेज स्पीड आपका है, ठीक है। Two into S one into S two बटे S one in S one plus S two ज्ञात कर लिए। अब इससे हमको एवरेज स्पीड पता चला गया। इंटू जो फार्मूला होता है आपको टी, इससे आपको क्या फाइंड आउट हो जाएगा दोस्तों, टोटल डिस्टेंस। लेकिन बात ये भी है दोस्तों, अब पूछेगा आपसे कि सर्टेन डिस्टेंस मतलब एक निश्चित दूरी बतावे, ठीक ना। ये हुआ टोटल डिस्टेंस। टोटल डिस्टेंस का मतलब है दोस्तों कि आप जैसे पटना से भाग, पटना से दिल्ली आपका एक सपोज दैट 300 किलोमीटर है, ठीक है ना। यहाँ पटना से दिल्ली 300 किलोमीटर है ना, फिर पुनः दिल्ली टू वापस पटना आए तो 300 किलोमीटर वो भी तो हो गया ना, तो तीन तीन कितना हो गया आपका, 600 किलोमीटर हो गया। तो ये हुआ टोटल डिस्टेंसिंग की बात हुआ, ठीक है। टोटल डिस्टेंसिंग की जब बात होती है तो इस पीरियड में ऐसे हुआ, ठीक। अब बात हो गई यहाँ सेकंड पॉइंट कहता है सर्टेन डिस्टेंस, एक निश्चित दूरी, मतलब आप पटना से जब चले दिल्ली तो उसकी बीच की दूरी कितनी होती है। तो उस पीरियड में हम लोग जब, इसमें भी वही कहानी है, जाता है और वापस आता है, तो उस पीरियड में क्या फंडा लगाएंगे हम सिंपल से थ्योरी में, S one into S two अब बटे S one S one plus S two into T कर देंगे। क्लियर दोस्तों? चलिए, इतनी बात जब समझ में आपको आ गया तो अब जो भी डाउटें होंगे आपको दोस्तों वो सारी क्लियर अब प्रश्न के माध्यम से करेंगे। चलिए दोस्तों देखते हैं, पहला प्रश्न आपके सामने में है। कहता है दोस्तों कि रमेश, रमेश 30 किलोमीटर पर आवर की चाल से स्कूल जाता है तथा 60 किलोमीटर पर आवर की चाल से स्कूल से वापस घर लौट आता है, तो कुल यात्रा में उसकी औसत चाल बताएं। समझ गए दोस्तों? कहता है कि रमेश 30 किलोमीटर पर आवर की चाल से स्कूल जाता है तथा 60 किलोमीटर पर आवर की चाल से स्कूल से वापस घर लौट आता है, तो कुल यात्रा में उसकी औसत चाल बताएं। मतलब कहने का अर्थ हुआ टोटल डिस्टेंस जो किया है उसमें एवरेज स्पीड उसका कितना था। तो चलिए फिगर से आप समझ रहे हैं, ये रमेश बाबू का घर हुआ होम, ये स्कूल हुआ। तो रमेश बाबू 30 किलोमीटर पर घंटे की चाल से अपनी स्कूल की ओर चलते हैं और पुनः स्कूल से जब छुट्टियां होती है तो घर की ओर 60 किलोमीटर पर आवर पर आवर की गति से वापस लौटती है। तो कहते हैं एवरेज स्पीड क्या ज्ञात करें। तो चलिए दोस्तों वही फार्मूले के साथ हम लोग ज्ञात करते हैं। तो क्या होता है दोस्तों, एवरेज स्पीड मतलब speed average, speed of average, ठीक है दोस्तों, औसत चाल बराबर क्या होता है, देखिए औसत चाल बराबर क्या होता है आपका, क्या बोले थे, टू इंटू दो चाल है तो टू हो गया, अप एंड डाउन हो रहा है ना, ठीक है, टू इंटू पहला वाला चाल, मतलब फार्मूला यही पढ़े थे हम लोग, S one into S two बटे S one plus S two, यही है ना। चलिए आप पुट कर दीजिए टू इंटू एस वन की चाल कितना दिया हुआ है दोस्तों, थर्टी किलोमीटर, ठीक है, ये आपका एस टू रहा, ठीक है, थर्टी इंटू सिक्सटी बटे थर्टी प्लस सिक्सटी, यही है ना, और तो कुछ नहीं है। तो चलिए इसको आप कैलकुलेट कर दीजिए दोस्तों। जब कैलकुलेट करेंगे तो पहले ये देख लीजिए, two into thirty into sixty बटे कितना हो गया नाइन्टी, तीस दूना, अ, तीस, अ, तीस तिया नब्बे, ठीक है, तीन से इसको कट कर दीजिए, आपको ट्वेंटी हो गया, और ये कितना निकल के आ गया आपका फोर्टी किलोमीटर पर आवर। क्या निकल गया आपका एवरेज स्पीड। यही तो ज्ञात करना था ना, कितना आसान से था। हम लोग पढ़े हैं, क्या पढ़े हैं कि जब कोई व्यक्ति किसी चाल से कहीं जाता हो और वापस वहाँ से लौटता है तो उस पीरियड में यदि एवरेज स्पीड ज्ञात करना हो तो फार्मूला होता है दोस्तों, क्या होता है, average speed equal to two into पहला चाल इंटू दूसरा चाल बटे दोनों चालों का योग। क्लियर दोस्तों, सिंपल क्वेश्चन था, इसको सॉल्व किए बढ़िया से, एकदम अच्छे से समझ जाइए दोस्तों, कोई डाउट नहीं होना चाहिए। चलिए देखते हैं अगले प्रश्न। चलिए दोस्तों देखते हैं अगला प्रश्न क्या कहता है। यदि कोई साइकिल सवार, यदि कोई साइकिल सवार तीन ओ समान चाल दस, पंद्रह और बारह किलोमीटर पर आवर से तीन समान दूरियों, देखिए तीन समान दूरियों तय करती है तो कुल दूरी के लिए उसका औसत चाल क्या होगा। ठीक है दोस्तों, पहले बार में क्या था निकाले थे क्वेश्चन, इसमें क्या कह रहा है आपका, तीन गो साइकिल है, एस सी वन सी, जैसा कि फिगर में आप देख रहे हैं, C one C two C three, तीन साइकिल है जिसका चाल कितना दिया हुआ है, एस वन दस किलोमीटर पर आवर, एस टू पंद्रह किलोमीटर पर आवर, एस थ्री बारह किलोमीटर पर आवर, ठीक ना। तीन समान दूरियों तय करती है, मतलब समझ जाओ कि दूरी वही समान है जो डी किलोमीटर है। एक सी वन साइकिल से गया, दूसरा सी टू साइकिल गया, फिर सी थ्री साइकिल गया, तीनों का चाल वो समान है। तो जब ये तीनों वहाँ पहुँचे तो पूछ रहा उस पीरियड में दोस्तों कि आप उसकी एवरेज स्पीड कितना होगा। तो चलिए दोस्तों, एकदम सिंपल सी बात है जो बता चुके हैं आपको। इस पीरियड में हम लोग किस तरह निकालते हैं, तो हमें पता है दोस्तों कि average speed is equal to, sorry, average speed equal to होता है दोस्तों three into S one into S two into S three, जो कि आपको लिखा चुके हैं दोस्तों, एस वन इंटू बटे S one into S two plus S two into S three plus S three into S one. यही तो पढ़ा है ना कि नहीं। जब तीन गो जब दिया हो वस्तु, अगर वो चलता हो, और जब उस पीरियड में अगर कहे एवरेज स्पीड ज्ञात करने के लिए, तो एवरेज स्पीड बराबर क्या होता है, three into S one into S two into S three बटे S one into S two plus S two into S three plus S three into S one, तीनों का योग कृपा। तो चलिए अब पुट कर दीजिए वैल्यू नॉर्मली से। नॉर्मली जब पुट करते हैं आप तो क्या होता है, three into S one S two कितना दिया हुआ है, ten into fifteen into twelve बटे ten into fifteen plus fifteen into कितना दिया हुआ है, twelve plus twelve into ten, यही तो दिया हुआ है। क्लियर दोस्तों, बस कुछ नहीं करना है, सिर्फ कैलकुलेट करना है, ठीक है। बहुत सिंपल सा सवाल था ये। तो आपका three into ten into fifteen into twelve लिख दीजिए दोस्तों, और जब मल्टीप्लाई कीजिएगा आप ये कितना हो जाएगा, one fifty plus one eighty plus one twenty. जब आप इसे ten into fifteen into twelve अब जब जोड़ दीजिए इसको कितना हो जाएगा, जीरो आठ पाँच तेरह दो पंद्रह, ठीक है, आपका तीन एक चार हो गया दोस्तों। आप इसे कैंसिल कर देंगे तो वन फिफ्टी हो जाएगा, जीरो जीरो कैंसिल हो गया आपका, फिफ्टीन फिफ्टीन कैंसिल हो गया, आपका एवरेज स्पीड कितना निकल गया दोस्तों, ट्वेल्व किलोमीटर पर आवर। क्लियर दोस्तों, ये आपका क्या निकल गया, एवरेज स्पीड।
बहुत आसान था ना दोस्तों, कुछ करना नहीं पड़ा था, सिंपल से एक फार्मूला यही था आपका, इस पे पुट किए, सारा कैलकुलेट कर दिए। क्लियर? अच्छा लग रहा हो? चलिए समझ गए हैं तो चलते हैं फिर अगले प्रश्न की ओर। चलिए दोस्तों देखते हैं अगले प्रश्न आपके बोर्ड पे ये रहा दोस्तों, कहता है एक गाड़ी तीन तीन किलोमीटर की चार लगातार दूरियों को क्रमशः दस किलोमीटर लगातार दूरियों को क्रमशः दस, बीस, तीस और साठ किलोमीटर प्रति घंटे की गति से तय करती है तो गाड़ी की औसत चाल कितना होगा? समझ गए दोस्तों? नहीं समझे? चलिए कोई बात नहीं, प्रश्न से नहीं समझे तो कोई इसका डायग्राम बना हुआ है दोस्तों। कहता है क्या, पहले एक गाड़ी तीन तीन किलोमीटर की दूरी है, ठीक है ना, चार लगातार दूरी दिया हो गया। मान लीजिए ए से बी तीन किलोमीटर हुआ, बी से सी तीन किलोमीटर हुआ, सी से डी तीन किलोमीटर हुआ और डी से ई कितना हो गया, तीन किलोमीटर हो गया। इतना बात तो समझ गया, चार दूरी है तीन तीन किलोमीटर का, इसलिए तो बोला है तीन तीन किलोमीटर चार लगातार दूरी है, इसीलिए तीन तीन किलोमीटर चार लगातार दूरी हो गया। अब कहता है कोई कार है सी, ठीक ना, जब ए से बी पहला तीन किलोमीटर और दूरी कितना किलोमीटर पर आवर से चला, वो दस किलोमीटर पर आवर के चाल से चला। जब बी के पास पहुंचा तो बी से सी तक पहुंचने में क्या हो गया, फिर इसकी चाल कितना हो गया, ट्वेंटी किलोमीटर पर आवर हो गया। फिर सी से डी के पास पहुंचा तो उसकी स्पीड क्या हो गया, फिर तीस किलोमीटर पर आवर हो गया। उसके बाद जब फाइनली जब वो पहुंचा सी के ई के पास तो उसकी फॉल कितना हो गया, तीस किलोमीटर पर आवर। इस तरह के प्रश्न हमेशा प्रश्न एग्जामों में पूछे जाते हैं। तो थोड़ा कुछ नहीं है दोस्तों, इस प्रश्न को बहुत आसानों से सॉल्व करेंगे, समझे ना। चलिए देखते हैं कैसे सॉल्व करते हैं। देखिए अगर इस तरह का प्रश्न हो तो सबसे पहले क्या करना है हमको, फाइंड आउट करना है इस स्टेप में टोटल डिस्टेंस कितना फाइंड आउट। तो टोटल डिस्टेंस मतलब क्या हुआ, डिस्टेंस टोटल, इसका मतलब यही होता है, ठीक है, शॉर्ट फॉर्म डी टी बराबर फाइंड आउट करना है आपको कितना, कितना हुआ, तो आप देख रहे हैं तीन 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 तीन, तो आप क्या कर दीजिएगा three plus three plus three, तो टोटल डिस्टेंस हमें कितना मालूम हो गया, ट्वेल्व किलोमीटर। कोई दिक्कत नहीं ना। चलिए जब दिक्कत नहीं है तो टाइम फिर ज्ञात करेंगे हम, टाइम निकालेंगे तब तो निकलेगा मेरा एवरेज स्पीड। तो चलिए टाइम निकाल लेते हैं। इस कंडीशन के इस तरह के प्रश्न हम इसी तरह हल करते हैं हम लोग। चलिए तो डिस्टेंस क्या था, टाइम बराबर होता है क्या दोस्तों, बता दीजिए, दूरी बटे चाल, तो चाल तो दिया हुआ सबका अलग अलग, तो दूरी क्या हो गया थ्री और चाल कितना दिया हुआ है, दस दिया हुआ है। इसी तरह करते रहिए आप, घबराना नहीं है, बहुत आसानी से हल कर देंगे। ठीक है दोस्तों, बस सीखते जाइए। तीस हुआ ना, ये तीस है, एस फोर, सॉरी ये सिक्सटी है दोस्तों। ठीक है, चलिए इसका जब एलसीएम लीजिएगा <clears throat> तो कितना हो जाएगा आपका, सिक्सटी होना चाहिए। ये कितना हो गया, छोतिया अठारह, तीन हुआ नाइन, ये हो गया सिक्स, ये हो गया आपका थ्री, ओ सॉरी, तो कितना हो जाएगा, छोटी नौ नौ अठारह अठारह अठारह, आपका छत्तीस बटे सिक्सटी आवर्स। समय यही निकला ना। अब हम लोग क्या करेंगे, एवरेज स्पीड। एवरेज स्पीड बराबर एक फार्मूला होता है दोस्तों, क्या होता है, डिस्टेंस बटे टाइम। ठीक है, गाड़ी का औसत बताएँ। ठीक, तो क्या निकालें हम लोग, डिस्टेंस कितना था, ट्वेल्व किलोमीटर था, टाइम कितना था दिया हुआ, छत्तीस, ये सिक्सटी कहाँ चला जाएगा, ऊपर आपका चला जाएगा। जब इसे कैंसिल करेंगे, बारह तिया छत्तीस, ये कितना हो गया, ट्वेंटी किलोमीटर पर आवर। देखे दोस्तों, चुटकियों में था ना, इस तरह के प्रश्न कंफ्यूज कर देते हैं, इसलिए बताएँ। ठीक है, कुछ नहीं किया दोस्तों, क्या किए इस प्रश्नों में, सबसे पहले टोटल डिस्टेंस कर लिए। अब थ्री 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 कहाँ से आया, तो आप देख रहे हैं कि तीन किलोमीटर फोर टाइम दिया हुआ है, कितना टाइम, फोर टाइम दिया हुआ है, तो थ्री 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 थ्री, तो फोर टाइम किए तो कितना हो गया, ट्वेल्व किलोमीटर टोटल डिस्टेंस हो गया। टोटल डिस्टेंस नहीं, हाँ टोटल डिस्टेंस हो गया आपका जितना था, क्योंकि वापस तो लौट ही नहीं रहा है ना, एक ही साथ जा रहा है ना। फिर समय ज्ञात कर लिए उसका, क्योंकि स्पीड बटे टोटल एवरेज स्पीड बराबर क्या होता है, डिस्टेंस बटे स्पीड होता है, ये डिस्टेंस बटे टाइम होता है, ठीक ना। तो उससे क्या तरह टाइम निकाल लिए तो छत्तीस बटे सिक्सटी हो गया, और एवरेज स्पीड बटे डिस्टेंस बटे टाइम का फार्मूला लगाए, सॉल्व किया और ट्वेंटी किलोमीटर पर आवर हो गया। क्लियर दोस्तों, चलिए चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। चलिए दोस्तों, अगला प्रश्न जो आपका प्यारा सा प्रश्न जो आपके स्क्रीन पे ये रहा, कहता है दोस्तों कि राम, श्याम तथा मोहन किसी यात्रा पे निकले। राम ने 50 किलोमीटर पर आवर की औसत गति से एक घंटे तक, श्याम ने 48 किलोमीटर पर आवर की औसत गति से दो घंटे तक तथा मोहन ने बावन किलोमीटर पर आवर की औसत गति से तीन घंटे तक गाड़ी को क्या क्या चलाए। तो पूरे सफ़र में औसत गति बताएँ। ठीक है दोस्तों, प्रश्न ये है राम, श्याम तथा मोहन किसी यात्रा पर निकले। राम ने 50 किलोमीटर पर आवर की औसत गति से एक घंटे तक, श्याम ने 48 किलोमीटर पर आवर की औसत गति से दो घंटे तक, तथा मोहन ने बावन किलोमीटर पर आवर की औसत गति से तीन घंटे तक गाड़ी को चलाया। तो बोला इसका पूरे सफ़रों में औसत गति कितना होगा, ये फाइंड आउट करना। बड़ा प्यारा सा प्रश्न है दोस्तों। तो चलिए एक डायग्राम हमने बनाया समझने के लिए, ठीक है दोस्तों। पटना टू दिल्ली कोई जाना है तो उसके बीच की दूरी को डिस्टेंस है, ठीक है ना। तो राम पटना से गाड़ी लेके अपना चला, कितना किलोमीटर प्रति घंटे के चाल से, 50 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से एक घंटा तक यात्रा किया, ठीक ना। उसके बाद फिर श्याम चला कुछ दूर के बाद, ये दूरी जो है ना, यहाँ तक आपका राम चलाया, यहाँ तक, ठीक है, श्याम चलाया और उसके बाद मोहन चलाया, ठीक ना। तो फिर श्याम 48 किलोमीटर पर आवर की चाल से दो घंटा श्याम चलाया। फिर क्या किया, फिर मोहन का पारी आ गया, मोहन बावन किलोमीटर पर आवर तीन घंटे तक गाड़ी को चलाया और वो दिल्ली पहुंच गया। ठीक है दोस्तों, यही कहानी है। तो अब बोलता है इस कहानी में कि आप इसका एवरेज स्पीड कितना होगा, एवरेज स्पीड कितना होगा। तो चलिए सबसे पहले हमें पता हो जाना चाहिए कि डिस्टेंस है कितना। सबसे पहला फाइंड आउट क्या करेंगे हम लोग, डिस्टेंस, ठीक है। तो चलिए प्यारा सा प्रश्न है दोस्तों, हमें पता है क्या टोटल डिस्टेंस बराबर फार्मूला होता है। टोटल डिस्टेंस का फार्मूला होता है दोस्तों, क्या होता है, स्पीड इंटू टी, ठीक है। तो यहाँ पे कितना है, तीन है ना, तो बस S two into plus S two into T two S three into T three. कोई दिक्कत ऐसा लिखने पे? कहीं कोई दिक्कत नहीं। चलिए जब इतना दिक्कत नहीं है तो हम लोग क्या करेंगे, पुट कर देंगे वैल्यू। फिफ्टी इंटू कितना आवर लग रहा है, वन आवर लग रहा है, one plus forty eight into समय कितना लग रहा है, टू प्लस एस थ्री कितना है, बावन इंटू थ्री। जब मल्टीप्लाई करेंगे आप फिफ्टी अड़तालीस दूना कितना होता है, नाइन्टी सिक्स, और बावन तिया पाँच तिया पंद्रह, एक सौ छप्पन। जब आप इसको कैलकुलेट करेंगे तो कितना हो जाएगा आपका, तीन सौ दो किलोमीटर, तीन सौ दो किलोमीटर। और उसके बाद क्या करेंगे हम लोग, टाइम निकालेंगे। टोटल टाइम कितना हो जाएगा आपका, टोटल टाइम आपका कितना हो जाएगा, T one plus T two plus T three को जोड़ देंगे तो क्या आ जाएगा, one plus two plus three equal to तीन दो पाँच एक सिक्स आवर्स हो गया। ठीक है दोस्तों, बस पिछले प्रॉब्लम जैसा है। क्या है, एवरेज स्पीड बराबर क्या हो जाएगा दोस्तों, एवरेज स्पीड बराबर क्या हो जाएगा आपका, DISTANCE बटे टाइम। ठीक है, तो DISTANCE टोटल कितना निकल गया हम लोग का, 302 किलोमीटर। टाइम कितना टोटल निकल गया, 6 निकल गया। जब इसको भाग देंगे, कैलकुलेट करेंगे तो 50.3 किलोमीटर आपका पर आवर एवरेज स्पीड आपका निकल जाएगा। क्लियर दोस्तों, बड़ा आसान सा क्वेश्चन था, स्टेटमेंट थोड़ा लंबा था, क्वेश्चन बहुत आसान था। देख लीजिए क्या किए, कुछ नहीं किए हम। सबसे पहले हम फाइंड आउट क्या किए, टोटल DISTANCE। टोटल DISTANCE का फार्मूला हम लोग बचपन से पढ़ते आ रहे हैं कि दूरी बराबर चाल गुना समय होता है। ठीक है, जब दूरी गुना दूरी बराबर चाल गुना समय होता है तो पहले चाल के साथ हम पहला समय के साथ चलें, दोनों के S one into T one plus S two into T two plus S three into T three, इस फार्मूले के अनुसार से हम लोग टोटल DISTANCE को फाइंड आउट किए। उसके बाद क्या किया दोस्तों, इसमें टोटल टाइम निकाल लिए, total T one plus T two plus T three किए, जो टाइम हुआ वो हो गया। और एवरेज स्पीड बराबर क्या होता है फार्मूला दोस्तों, टोटल DISTANCE बटे टोटल टाइम कर दिए। ठीक है, टोटल DISTANCE बटे टोटल टाइम कर दिए। उसके बाद मेरे को क्या निकल गया, एवरेज स्पीड कितना, 50.3 किलोमीटर पर आवर। क्लियर दोस्तों, मज़ा आया। चलिए चलते हैं अगले प्रश्नों की ओर। चलिए दोस्तों देखते हैं अगला प्रश्न जो आपके स्क्रीन आपके बोर्ड पे ये रहा। कहता है बड़ा प्यारा सा प्रश्न दोस्तों कि सुबोध अपने घर से स्कूल की ओर 30 किलोमीटर पर आवर की चाल से जाता है और 20 किलोमीटर पर आवर की गति से लौट आता है। यदि उसे जाने तथा वापस आने में कुल 5 घंटे का समय लगा हो तो उसके द्वारा तय की गई कुल दूरी बताएँ। ठीक है दोस्तों, बड़ा प्यारा सा प्रश्न है, देख लीजिए। सुबोध अपने घर से स्कूल की ओर 30 किलोमीटर पर आवर की चाल से जाता है और 20 किलोमीटर की गति से लौट आता है। यदि जाने तथा वापस आने में कुल 5 घंटे का समय लगता है तो बताएँ उसकी कुल दूरी कितनी है। तो चलिए देखते हैं डायग्राम से। ये सुबोध जी का घर हुआ, ये सुबोध जी का स्कूल हुआ। ठीक है, सुबोध अपने घर से 20 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से स्कूल की ओर रवाना होती है और जब जब छुट्टी हो जाता है सुबह के स्कूल में तो वापस वो घर की ओर 20 किलोमीटर पर आवर की गति से लौटती है। आने और जाने में उसको टोटल समय जो लगता है दोस्तों वो पाँच घंटे लगते हैं। तो कहता है कि कुल दूरी बताएं। कुल दूरी का मतलब समझ जाइएगा दोस्तों, कंफ्यूजन मत होइएगा। कुल दूरी का मतलब क्या हुआ कि घर स्कूल से, सॉरी आ, ये होम हुआ, घर से स्कूल मान लिया डी वन है किलोमीटर, फिर स्कूल से पुनः घर डी टू, तो ये टोटल डिस्टेंस हुआ दोस्तों T one plus T two. याद रखिएगा, कंफ्यूज मत होइएगा, ठीक है, इसीलिए बोला कुल दूरी ज्ञात करें। तो चलिए, बड़ा प्यारा सा प्रश्न है दोस्तों, ज्ञात करते हैं हम लोग, चलते हैं। टोटल डिस्टेंस बराबर हम लोग फार्मूला पढ़े हैं दोस्तों, टोटल डिस्टेंस बराबर फार्मूला पढ़े हैं क्या कि आपका डिस्टेंस बराबर क्या होता है आपका स्पीड इंटू एस टी होता है, ठीक ना, एस टी होता है, ठीक है। जब एस टी होता है तो एस हम क्या बोले थे आपको, जब कोई वस्तु जाता हो पुनः वापस लौटता है, उस पीरियड में अगर चार्ज दिया हुआ आने और जाने का, तो उस पीरियड में आप लोग क्या करेंगे, एवरेज स्पीड ज्ञात कर लेंगे। तो उसी तरह यहाँ पे क्या हो जाएगा, two into S one into S two बटे S one plus S two into T, जो आपका दिया गया है, पुट कर दीजिए वैल्यू को, बहुत आसान से निकल जाएगा। टू इंटू एस वन कितना दिया हुआ, ट्वेंटी इंटू आपका, सॉरी ये थर्टी किलोमीटर है ना, हाँ थर्टी इंटू ट्वेंटी, ये हो गया थर्टी प्लस ट्वेंटी, ठीक है दोस्तों। चलिए इधर लिख देता हूँ, हम्म, बराबर हो जाएगा दोस्तों two into thirty into twenty, ये होगा आपका फिफ्टी, ठीक है, कहीं कोई दिक्कत नहीं, जीरो जीरो कैंसिल, ये हो गया आपका सिक्स, ट्वेल्व इंटू टू, हम्म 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 छः दूनी बारह दूना चौबीस किलोमीटर, ठीक है दोस्तों। कितना किलोमीटर, गलती हो गया क्या, लग तो रहा है, अच्छा हाँ, हम्म, हम्म, छप्पन से तीस, ठीक है, two into thirty into twenty, अच्छा टाइम तो मैंने लिखा ही नहीं यार, हाँ टाइम कितना लग रहा था आपका, फाइव, ठीक है, तो चौबीस इंटू फाइव कर दीजिए आप, तो कितना हो जाएगा आपका, हाँ पाँच दूनी दस, अच्छा बीस, एक सौ बीस किलोमीटर, ठीक है, टाइम हमने लिखा ही नहीं था, मिस हो गया था, सॉरी। चलिए ठीक है ना। लेकिन अब देखिए ये मेरा क्या निकल गया, टोटल डिस्टेंस, यही तो मांग रहा था ना। लेकिन दोस्तों एक मतलब कहते हैं, ये तो था टोटल डिस्टेंस। अगर आपको कोई पूछ देता कि सुबोध के घर से स्कूल के तक उसकी डिस्टेंस कितना है, क्योंकि हम लोग तो टोटल डिस्टेंस याद कर ज्ञात किए थे। अगर आपसे पूछ देता कि सुबोध के घर से स्कूल की दूरी कितनी है, तो इस पीरियड में हम लोग क्या करते हैं, सिंपल से करते हैं, कुछ नहीं। आप क्या करते हैं, टोटल डिस्टेंस जो निकाले उसमें टू से भाग दे देते, वन ट्वेंटी बाई टू कर देते, ये आपका क्या निकल जाता, सुबोध का घर से, सुबोध के घर से स्कूल की दूरी। ठीक है, समझ गए ना। इसको इस तरह फाइंड आउट कर लेते हैं। तो चलिए दोस्तों आज के लिए ले लीजिए स्क्रीनशॉट पहले। चलिए ठीक है, समझ गए। आज के लिए इतना ही दोस्तों, फिर मिलेंगे अगले क्लासों में एक नए नए प्रश्नों के साथ टाइम और डिस्टेंस के टॉपिक जैसे से। तो आप लोग अच्छी तरह से, हमें उम्मीद है कि समझ गए होंगे। अगर एक बार देखेंगे और आपके पास जो भी बुक हो तो उस बुक का प्रैक्टिस ज़रूर करें। और किसी भी तरह की भी समस्या हो, प्रॉब्लम से रिलेटेड अगर नहीं बनता हो जितने हम बताए हैं, तो आप comment box में ज़रूर लिखें, जिसका मैं उसका बता दूं। ठीक है दोस्तों, चलिए थैंक यू।